बच्चों, अब हमारी जो है ये थर्ड वाली स्टेटमेंट है। 254 beads are divided among five children. How many beads does each child get? बच्चों, इसका मीनिंग ये बनता है कि पांच बच्चों में 254 बीड्स को डिवाइड किया गया। बच्चों, जो बीड्स हैं मोतियों को बोलते हैं, डिवाइड हम तकसीम करने को बोलते हैं, ठीक है। How many beads does each child get, हर बच्चे को कितने मोती मिले, ठीक है। तो बच्चों अब हम यहाँ पे इसकी सॉल्विंग करते हैं। अब हम यहाँ से लिखना स्टार्ट करेंगे। Numbers of beads, numbers of beads is equal to 254. Numbers of children, numbers of children is equal to 5. Each child gets, each child gets is equal to 254 divided by 5. अब यहाँ पे हम सेंटर में इसकी सॉल्विंग स्टार्ट करेंगे। 254 को हमने अंदर रेंज किया और 5 के साथ हमने कर लिया इसको, अब डिवाइड करना, ठीक है। ओके क्लास, अब आपके पास जो है पूरा नंबर है 254 और बच्चों बाहर है 5, ठीक है। अगर हम 2 को चूज़ करते हैं तो ये हमारा जो है 2 स्मॉलेस्ट है, 5 ग्रेटेस्ट है, तो हम दो, अगर 2 नंबर चूज़ करें हैं 25 फिर ये बनेगा, ठीक है। तो बच्चों 5 के टेबल में अगर हम चेक करें 25 हमारा, अगर हम कितने टाइम 5 का टेबल पढ़ें तो हमारा जो आंसर है वो 25 आता है, ठीक है। तो बच्चों 5 का टेबल बहुत ईजी है, तो हम लोग जब 5 को 5 टाइम पढ़ते हैं 5 के टेबल को तो हमारा आंसर आता है 25। 5 फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, ठीक है। यहाँ पे माइनस का साइन बच्चों, अब 25 जो है 25 को माइनस अगर हम करते हैं तो यहाँ पर हमारा आंसर आता है 0 आएगा, ठीक है। बच्चों अब लास्ट में 4 है तो एरो लगा के जो है मैंने 4 को यहाँ पे नीचे उतार लिया। क्लास अब आपने ये देखना है कि मैंने आपको कहा था, कल भी हमने ऐसा ही क्वेश्चन किया था। तो बच्चों यहाँ पर अब 4 है और यहाँ पर 5 है, ठीक है। 5 आपका ग्रेटेस्ट है, 4 आपका स्मॉलेस्ट है, ठीक है। तो बच्चों अब जो है 5 है वो 4 को डिवाइड नहीं कर सकता। अगर हम 5 वन ज़ा फाइव करते हैं तो ये रॉन्ग है, क्योंकि माइनस का सब्ट्रैक्शन का मेथड यूज़ होता है, तो माइनस के सम्स में ग्रेटेस्ट नंबर हमेशा ऊपर लिखा जाता है और जो स्मॉलेस्ट नंबर है वो नीचे मेंशन होता है, ठीक है। तो बच्चों अब हमें जो है 4 से स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा चूज़ करना पड़ेगा, हमें अब करना पड़ेगा 5 0 0, 5 0 0, ठीक है।
यहाँ पर अब क्लास फोर के नीचे ज़ीरो है तो फोर हमने यूं ही मेंशन कर लिया। बच्चों अभी मैंने आपको एक बात बताई है कि जब हम यहाँ पे पॉइंट लगा लेते हैं तो पॉइंट का मतलब ये होता है कि हम लोगों ने आगे ज़ीरो हम लगा सकते हैं, ठीक है। इससे अभी मैंने लास्ट क्वेश्चन भी आपको यही बताया था कि जब हमने अपनी Division को कंटिन्यू रखना होता है तो हम यहाँ पर पॉइंट लगा के पॉइंट के आगे हम ज़ीरो लगाते जाते हैं अपनी Division को कंटिन्यू रखने के लिए। जो पॉइंट है हमारे ज़ीरो को शो करता है। ओके क्लास, अब पॉइंट लगा के मैंने ज़ीरो लगा दिया, फोर के बाद पॉइंट है तो मैंने ये वाला पॉइंट यहाँ ऊपर आंसर में भी मेंशन करना है। ओके क्लास, अब यहाँ पर जो ज़ीरो है मैंने एरो लगा के इस ज़ीरो को नीचे यहाँ पे मेंशन कर दिया, ये पूरा नंबर बन गया फोर्टी, ठीक है। अब क्लास मैंने ये देखना है कि फाइव के टेबल में फोर्टी कहाँ पर आएगा। Five zero zero, five one ज़ार फाइव, फाइव टू ज़ार टेन, फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स ज़ार थर्टी, फाइव सेवन ज़ार थर्टी फाइव, फाइव एट ज़ार फोर्टी। तो बच्चों जब हमने फाइव का टेबल एट टाइम पढ़ा तो हमारा आंसर आ गया फोर्टी फाइव एट ज़ार फोर्टी, ठीक है। क्लास ये हमारा पूरा पूरा जो Division हमारी कंप्लीट हो गई। तो हर बच्चे को कितने मोती मिलते हैं, बीड्स हो गए, कितने उसको बीड्स मिले बच्चों को, हर बच्चे को फिफ्टी पॉइंट एट, ये आपका हो जाएगा आंसर, ठीक है। क्लास आज आपने जो है मैंने आपके सामने वर्ड प्रॉब्लम्स किए हैं, ये आपके पेज नंबर फिफ्टी पर हैं। और बच्चों आज मैंने आपको जो है पॉइंट लगा के भी Division सिखाई है। पहले आप लोग जो Division कर रहे थे Division के सम्स, वहाँ पर आपका जब एक नंबर लास्ट में बचता था तो हम उसको रिमाइंडर शो करते थे। तो बच्चों हम लोग क्या करते हैं, जब हमने अपनी Division को कंटिन्यू रखना होता है तो हम पॉइंट लगा के आगे ज़ीरो लगाते हैं, क्योंकि जो पॉइंट है वो ज़ीरो को शो करता है, ठीक है। तो हम जब पॉइंट लगा लेंगे तो हमारी Division वो कंटिन्यू रहती है, चलती रहती है। फिर हम अपने टेबल के साथ उस Division को कंप्लीट कर लेते हैं, Division के सम को, ठीक है। जैसे कि आपके सामने भी ये क्वेश्चन किया है, इससे पहले भी मैंने किया है। लास्ट में यहाँ पे फोर बच गया था, फिर मैंने पॉइंट लगा दिया, पॉइंट की हेल्प से फिर मैंने आगे ज़ीरो लगा दिया, क्योंकि ये जो पॉइंट है हमारे ज़ीरो को शो करता है। फिर यही वाला पॉइंट मैंने ऊपर आंसर में भी मेंशन कर दिया, ठीक है। फिर ज़ीरो को मैंने नीचे उतार लिया तो पूरा एक नंबर बना लिया मैंने, फोर्टी बना लिया, ठीक है। तो क्लास I hope ये जो आपको Division के वर्ड प्रॉब्लम्स हैं ये समझ आ गए होंगे। आपने जो आपकी ये क्वेश्चंस हैं जिन पर पॉइंट मैंने लगाया है, आपने इनकी अच्छी तरह खुद भी प्रैक्टिस करनी है ताकि आपको ये जो क्वेश्चंस हैं अच्छी तरह समझ में आ जाएं। Thank you, अल्लाह हाफिज़।